लाइपोसक्षन सर्जरी क्या होती है लाइपोसक्षन चर्बी कम करने के लिए सर्जरी होती है जिसमें आपके त्वच्छा और मसल की बीच में जो चर्बी होती है जो अत्रिक चर्बी होती है एक्स्ट्रा चर्बी होती है उससे हम सक्षन द्वारा कम करते हैं जो कोई व्यक्ति अपनी एक्स्ट्रा चर्वी कम करना चाहता है जो बॉडी शेपिंग करना चाहता है जो डायेट एक्साइज करने के बाद भी अपने बॉडी शेप और साइज से खुश नहीं है वो लाइपोसेशन करवा सकता है सर्जिकल और नॉन सर्जिकल लाइपोसेशन में क्या फ़रद है नॉन सर्जिकल लाइपोसेशन जो होता है उसमें एक कोई पार्ट का पानी कम करके दिहाइडरिशन करके थोड़ा फैट सेल्स का साइज कम करके ओर रॉल साइज कम किया जाता है ये result जो होता है, ये कुछ दिनों के लिए रहता है, उसके बाद फिर से जैसे थे, वैसे ही fat cells आ जाते हैं, इसमें fat body के बाहर नहीं निकला जाता है, जबकि surgical liposuction में actually वहाँ का fat ये चर्बी जो होती है, वो suction दोरा बाहर निकली जाती है, इसलिए surgical liposuction results ज्यादा अच्छे हो होते हैं, और permanent होते हैं, जी, सर्जरी करने के पहले, medical fitness के लिए और INSS के लिए, टेस्ट किये जाते हैं, जैसे कि आपका hemoglobin, आपके liver और kidney के functions, आपका ECG, overall fitness देखा जाता है, उसके बाद आपको सर्जरी के लिए लिया जाता है, सर्जिकल liposuction के टाइप्स क्या होते हैं, लिपोसक्षन में बहुत सारे advances आये हुए हैं, जो conventional या फिर normal liposuction हैं, उसके आगे power acid liposuction और अभी जो है सबसे advanced वेजर liposuction यह आया हुआ है, वेजर liposuction अल्ट्रासाउंड गैडड़ लिपोसक्षन होता है, जिसमें जो चर्बी ह होती है, वो आज़ी बज़ी के तवचा और मसल से ज्यादा आसानी से separate होती है, तो आप ज्यादा easily चर्बी निकाल सकते हो, ज्यादा quantity या मातरा में चर्बी निकाल सकते हो, जिससे आपके results ज्यादा आच्छे होते हैं, और आपकी recovery ज्यादा fast होती है, Surgery में कितना time लगता है? Surgery में कौन सा अनेस्टीशिया यूद होती है? लाइपोसक्शन Surgery में local anesthesia और general anesthesia दोनों इस्तमाल होते हैं, local anesthesia में उतने ही भाग को injection दे के सुन किया जाता है, और operation किया जाता है, अगर आपको ज्यादा parts के treatment करवानी है, तो फिर general anesthesia का इस्तमाल किया जाता है, जिसमें patient भेहोश होता है, और फिर surgery की जाती है. लाइपोसक्शन Surgery के लिए hospital में कितने दिन रहना हो? अगर आप सिर्फ कोई एक पार्ट का operation करवाते हो, जैसे कि आप सिर्फ हातों का liposyn कराते हो, या फिर आप सिर्फ पेट का liposyn कराते हो, तो आप सुबह liposyn करवा के शाम तक घर भी जा सकते हो, ओवरनाइट अडमेट हैने की ज़रुरत नहीं होती. लेकिन अगर आप दो-तीन पार्ट का एक साथ करवा रहे हो, या फिर आप फिल बोड़ी liposyn करवा रहे हो, तो आप एक या दो दिन होस्पिटल में स्टे करना बेटर समझते हो. लाइपो सक्षन में कोई बड़ा कट नहीं लिया जाता, जो भी सक्षन किया जाता है, उसके लिए एक छोटा सा आदे सेंटिमेटर का पंक्चर लिया जाता है, जिससे सक्षन करके फैट भाहर निकला जाता है. यह कट जो होता है, बहुती छोटा सा सकार रह जाता है इसका, ओपरेशन होने के बाद जब आपका हीलिंग ठीक से हो जाता है, हम आपको ओइडमेंट्स और क्रीम्स देते हैं, जिससे की और हलका हो जाए वो मार्क, इसलिए कोई बड़ा मार के फिर बड़ा सकार लाइपो सक्षण सर्जरी का रिकावरी डाइम इतना है, लाइपो सर्जरी के बाद आपको वाकिंग या फिर डेली रूटिन अक्टिविटीज जल से जल चालू करना है, जैसे आपका अगर आज लाइपोसिन हुआ है, आप आज शाम तक या पर कल सुब तक आपको वाकिंग चालू होगा, लिकिन जो हैवी एकसाइज होते हैं या फिर वेट लिफ्टिंग होता है, या आपको पहले कुछ हफ्तों के लिए नहीं करना, जो आप कंफर्टेबल हो जाते हो, उसके बाद आप चलू कर सकते हो, लाइपोसक्शन सर्जरी के बाद, वो एकसेस फैट निकालने के लाइपोसक्शन के बाद, आपकी स्किन जो होती है, थोड़ी टाइट हो जाती है, इसलिए टाइट तो उसको होना ही है, 20 से 25 परसेंट तक स्किन टाइट हो जाती है, अगर लाइपोसक्शन के पहले भी आपका स्किन टोन थोड़ा लूज था, तो आपको स्किन के बाद, या फिर loose skin fold रह जा सकता है लाइपो सक्ष्ण और टमिटर यह दोनों में क्या difference है? लाइपो सक्ष्ण सर्जिरी में आपका जो अत्रिक्त चर्वी होता है जो फैट होता है उसे हम suction करके निकाल देते हैं और जो आपकी skin होती है, वो आपने आप जिती टाइट हो सकती है, टाइट हो जाती है, कभी-कभी अगर आपका skin tone पहले से loose है, तो वो skin का fold या फिर skin की घड़ी जो रहती है, रह जा सकती है, लेकिन tummy tuck में क्या होता है, उसमें हम fat तो कम करती है, लेकिन जो आपकी extra skin होती है, उसे भी हम cut करके निकाल देते, तो दोनों में ये फरक होता है, कि tummy tuck में cut आता है, और skin हम actually cut करके निकाल देते, जहां liposuction में बड़ा cut या skin cutting नहीं होता, अगर आपको liposuction के बाद, जो hanging skin होती है, वो नहीं चाहिए, उसको भी हटाना है, तो tummy tuck आपके लिए ज्यादा अच् जी, liposuction के बाद, आप जितना active रहते हो, आप जितना walking कर सकते हो, जितनी normal moments कर सकते हो, ये सब आपको करनी चाहिए, ये सब आप जितना ज्यादा करोगे, उतना आपका recovery fast होता है, और smooth होता है, दूसरी चित होती है pressure garments, जो की like run nylon से बनाय जाते है, ये garments आपको 6 हफतों के ल सकते हो, surgery का cost कितना होता है? आप liposuction कौन से part का करवाना चाहते हो, इस पे आपका cost depend करता है, अगर आप सिर्फ arms का करवाना चाहते हो, तो उसका cost अलग रहेगा, अगर आप full body करवाना चाहते हो, तो cost अलग जाता है, आप आपके डOCD से एक बार consult करे एकbenा करंगे बाद ज झाल झाल